Hello दोस्तों, मैं पुनीत आपका स्वागत करता हूं आप ही के YouTube channel multimedia dot com पे। और आज जो मैं आपके लिए वीडियो लेके आया हूं वो कोरोना वायरस के ऊपर कुछ अति महत्वपूर्ण क्वेश्चंस हैं जो मेरे प्यारे स्टूडेंट्स के लिए आने वाली परीक्षाओं के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। और मेरे जो अदर सब्सक्राइबर हैं उनको भी इस वीडियो से कोरोना वायरस के ऊपर बहुत अच्छी जानकारी उनको इससे मिलेगी। तो अगर आपको वीडियो पसंद आएगा तो आप वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अगर आप कोरोना वायरस के ऊपर और जानकारी चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स पे लिख के मुझे आप ज़रूर बताइएगा। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं।
तो दोस्तों, जैसे आपको पता है कि कोरोना एक वायरस है और यह प्राकृतिक है या मानव निर्मित है, अभी यह एक विवाद का विषय बना हुआ है। तो हमारा पहला क्वेश्चन यहीं से बनता है कि कोरोना वायरस किस देश से फैला। तो कोरोना वायरस जो है वो चीन से यानी कि चाइना से फैला है और 31 दिसंबर 2019 को इसका पहला मामले मामला सामने आया था। तो दूसरा क्वेश्चन हमारा यह बनता है कि कोरोना वायरस चीन के किस शहर से फैला। तो कोरोना वायरस चीन के वुहान शहर से फैला था। जो पहला मामला इसका सामने आया था 31 दिसंबर 2019 को, वो वुहान शहर से आया था। अमेरिका और कुछ अन्य देश यह दावा पेश करते हैं या यह दावा करते हैं कि जो कोरोना वायरस है ये चीन के वुहान के एक लैब में इसको बनाया जा रहा था और वहीं से यह वायरस पूरी दुनिया में फैला है। तो आइए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तो हमारा अगला प्रश्न है, कोरोना किस भाषा का शब्द है? तो दोस्तों, कोरोना जो है वो लैटिन भाषा का शब्द है और लैटिन में कोरोना का अर्थ होता है हेलो या क्राउन। अगला क्वेश्चन, कोरोना वायरस का नाम कोरोना क्यों पड़ा? तो कोरोना वायरस को जब माइक्रोस्कोप से या सूक्ष्मदर्शी से देखा गया तो इसका जो स्ट्रक्चर है वो क्राउन जैसा दिखाई दिया गया और इसकी संरचना के कारण ही, इसके स्ट्रक्चर के कारण ही इसको कोरोना नाम दिया गया। अगला क्वेश्चन, इसको सबसे पहले क्या नाम दिया गया था? तो कोरोना वायरस को जो सबसे पहले नाम दिया गया था वो सार्स कोव टू नाम दिया गया था। हमारा अगला प्रश्न है, कोरोना वायरस से होने वाली बीमारी को क्या आधिकारिक नाम दिया गया? तो कोरोना से जो कोरोना वायरस से जो बीमारी बनी उस बीमारी को कोविड नाइन्टीन नाम दिया गया, जो कि W H O World Health Organization ने इसे नाम दिया 11 फरवरी 2020 को।
तो आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। कोविड नाइन्टीन का पूर्ण रूप क्या है, मतलब इसकी फुल फॉर्म क्या है? तो कोविड नाइन्टीन में सी ओ का मतलब होता है कोरोना, वी आई का मतलब होता है वायरस और डी का मतलब होता है डिजीज़, और नाइनटीन का मतलब यहाँ पर वर्ष 2019 है, जिस वर्ष यह बीमारी आई। तो हमारा अगला क्वेश्चन है, कोरोना को किसने महामारी घोषित किया? तो कोरोना को डब्ल्यू एच ओ ने 11 मार्च 2020 को महामारी घोषित किया है। और यहाँ पर मैं आपके लिए कुछ क्वेश्चंस पूछने वाला हूँ, जिससे आप जल्दी से कमेंट्स बॉक्स पर टाइप करके मुझे भेजेंगे कि डब्ल्यू एच ओ की स्थापना कब हुई और इसका मुख्यालय कहाँ पर स्थित है। तो जल्दी से आप मुझे कमेंट बॉक्स पर इसका आंसर भेजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूक्ष्मदर्शी पर देखने पर यह वायरस कैसा दिखता है? तो यह वायरस क्राउन के जैसा दिखता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पहली बार मनुष्य पर इस वायरस की पहचान कब हुई? तो याद रखिएगा, यहाँ पर बात हो रही है कि मनुष्य पर इस वायरस को कब देखा गया। तो 1960 में मनुष्य पर पहली बार इस वायरस को देखा गया या इसकी पहचान हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन, यह वायरस शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? तो यह मानव शरीर के फेफड़े और श्वसन तंत्र पर अपना प्रभाव दिखाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोविड नाइन्टीन के टेस्ट का क्या नाम है? तो कोविड नाइन्टीन के टेस्ट का नाम है R T P C R test. इसकी फुल फॉर्म आप जरूर याद कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, चाइना के वुहान में फंसे 324 भारतीयों को किस विमान द्वारा भारत लाया गया था? तो एयर इंडिया के विमान के द्वारा वुहान में जो शुरुआत में जब कोरोना वायरस फैल रहा था तो 324 भारतीय वुहान में फंसे हुए थे, तो एयर इंडिया के द्वारा, एयर इंडिया के जहाज़ के द्वारा उनको भारत वापस लाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के किस राज्य में कोरोना वायरस का पहला केस आया? तो केरल में कोरोना वायरस का पहला केस या पहला मामला सामने आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में किस दिन जनता कर्फ्यू लगाया गया? तो भारत में 22 मार्च 2020 को पहली बार जनता कर्फ्यू लगाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में लॉकडाउन कब लगाया गया? तो भारत में 23 मार्च 2020 को जनता कर्फ्यू के एक दिन बाद 23 मार्च 2020 को भारत में लॉकडाउन लगाया गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन, कोरोना वायरस के कारण किस राज्य ने सबसे पहले पूर्ण कर्फ्यू लगाया? तो भारत में पंजाब राज्य ने सबसे पहले जो है पूर्ण कर्फ्यू लगाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, देश में कोरोना से पहली मृत्यु कहाँ पर हुई? तो कर्नाटक में पहली मृत्यु का मामला सामने आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोरोना को महामारी घोषित करने वाला पहला राज्य कौन सा था? तो पहला राज्य हरियाणा था। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोरोना वायरस के कारण लॉकडाउन करने वाला पहला राज्य कौन सा था? तो भारत में लॉकडाउन करने वाला जो पहला राज्य था वो राजस्थान था। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य ने 18 जून 2020 को मास्क दिवस के रूप में मनाया? तो कर्नाटक राज्य ने 18 जून बीस, अ, 2020 को मास्क दिवस के रूप में मनाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोविड नाइन्टीन के रोगियों के इलाज के लिए भारत का पहला प्लाज्मा बैंक कहाँ खोला गया था? तो वो दिल्ली में खोला गया था। यह कहा जा रहा था कि, अ, प्लाज्मा थेरेपी से कोविड के जो, अ, मरीज हैं उनको काफ़ी आराम मिल रहा है, उनकी बीमारी ठीक हो रही है, तो इसलिए प्लाज्मा बैंक को खोला गया था या प्लाज्मा थेरेपी चलाई जा रही थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का पहला कोविड नाइन्टीन समर्पित अस्पताल कहाँ खोला गया था? तो, अ, जो कोविड डेडिकेटेड हॉस्पिटल था भारत का पहला, वो मुंबई में खोला गया था और वो रिलायंस ने इसको खोला था। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऑपरेशन शील्ड किस राज्य सरकार ने चलाया था? तो ऑपरेशन शील्ड जो है वो दिल्ली सरकार ने चलाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत सरकार ने कोरोना नाइन्टीन के लिए वैक्सीन रजिस्ट्रेशन के लिए किस ऐप का निर्माण किया है? तो भारत सरकार ने जो ऐप का निर्माण किया है वो है कोविन ऐप। यहाँ पर जाके आप अपने वैक्सीनेशन के लिए अपना रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो आप वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।